हेलो गाइस, नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में minigarden123। आज बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में बात करेंगे, खेती के बारे में बात करेंगे, कैसे किया जाता है और कैसे करना चाहिए। सो गाइस, आज हम बात करेंगे भिंडी के बारे में। bhindikikheti एक एकड़ में लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत तरीके से हम लगाए हुए हैं। और सो गाइस, आप देख सकते हैं इसमें जो है, इसमें एक दो बार हम इससे निकाल भी चुके हैं भिंडी। और देख सकते हैं कितना खूबसूरत फ्लावर भी हुआ है और भिंडी भी हो चुका है। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए आज बहुत ही खूबसूरत के बारे में बताएंगे bhindikikheti कैसे किया जाता है और कैसे लगाना चाहिए, वो सारा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। सो गाइस, ये कौन सा बीज हम लगाए हैं, ये बीज है ओकरा सेमिनीर बीज है। अगर आप ओकरा सेमिनीर बीज लगाते हैं तो कितने दूर में ये लगाना चाहिए वो सारा जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। ये एक फीट के दूरी में लगाना चाहिए। एक फीट के दूरी में इसलिए लगाना चाहिए कि इसका जो है पौधा काफ़ी लंबा होता है और सो गाइस इसमें काफ़ी जो है इसमें भिंडी भी आता है, फ्लावर भी होता है। और ये कौन सा जो है बीज लगाना चाहिए वो सारा जानकारी आपको हम बता रहे हैं। ओकरा सेमिनीर बीज, ये बीज आप ज़रूर लगाएं। और ये बीज जो है लगाने से लंबे समय तक अगर इससे आप उत्पादन लेना चाहते हैं तो हाइब्रिड का बीज ज़रूर यूज करें, चुनाव करें। और ये पौधा बहुत अच्छा खासा, और इससे जो है आप पाँच से छः मंथ तक इससे जो आप भिंडी आप निकाल सकते हैं, बाज़ार में आप बेच सकते हैं इसको निकाल के, बहुत अच्छा पैदावार होता है इसमें। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। एक फीट के दूरी में लगाना चाहिए और लगाते हैं तो बहुत अच्छा इसमें पैदावार होता है, अच्छा लंबा भी ग्रो करता है पौधा। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो हमारे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। और हम तो हर वीडियो में बताते ही हैं कि हम थर्मोकोल के बॉक्स में भी लगाते हैं, खेत में भी लगाते हैं सारा। Thank you. Hello guys, नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में minigarden123। आज बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में बात करेंगे, खेती के बारे में बात करेंगे, कैसे किया जाता है और कैसे करना चाहिए। सो गाइस, आज हम बात करेंगे भिंडी के बारे में। bhindikikheti एक एकड़ में लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत तरीके से हम लगाए हुए हैं। और सो गाइस, आप देख सकते हैं इसमें जो है, इसमें एक दो बार हम इससे निकाल भी चुके हैं भिंडी, और देख सकते हैं कितना खूबसूरत फ्लावर भी हुआ है और भिंडी भी हो चुका है। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए आज बहुत ही खूबसूरत के बारे में बताएंगे bhindikikheti कैसे किया जाता है और कैसे लगाना चाहिए, वो सारा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। सो गाइस, ये कौन सा बीज हम लगाए हैं, ये बीज है ओकरा सेमिनीर बीज है। अगर आप ओकरा सेमिनीर बीज लगाते हैं तो कितने दूर में ये लगाना चाहिए वो सारा जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। ये एक फीट के दूरी में लगाना चाहिए। एक फीट के दूरी में इसलिए लगाना चाहिए कि इसका जो है पौधा काफ़ी लंबा होता है और सो गाइस इसमें काफ़ी जो है इसमें भिंडी भी आता है, फ्लावर भी होता है। और ये कौन सा जो है बीज लगाना चाहिए वो सारा जानकारी आपको हम बता रहे हैं। ओकरा सेमिनिर बीज, ये बीज आप ज़रूर लगाएं। और ये बीज जो है लगाने से लंबे समय तक अगर इससे आप उत्पादन लेना चाहते हैं तो हाइब्रिड का बीज ज़रूर यूज करें, चुनाव करें। और ये पौधा बहुत अच्छा खासा, और इससे जो है आप पाँच से छः मंथ तक इससे जो आप भिंडी आप निकाल सकते हैं, बाज़ार में आप बेच सकते हैं इसको निकाल के। बहुत अच्छा पैदावार होता है इसमें। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। एक फीट के दूरी में लगाना चाहिए और लगाते हैं तो बहुत अच्छा इसमें पैदावार होता है, अच्छा लंबा भी ग्रो करता है पौधा। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो हमारे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। और हम तो हर वीडियो में बताते ही हैं कि हम थर्मोकोल के बॉक्स में भी।